Part चार क्रिया प्रयोगाः। क्रीडति, हसति, धावति, खादति। तालिका ध्यानेन पठत, अवगच्छत च। लट्लकार वर्तमान काल एकवचनं, द्विवचनं, बहुवचनं। सः, सा, बालः, रमा। तौ बालौ, ते बालिके, रामौ, नरौ। ते, ताः, बालिकाः, नराः। प्रथम पुरुषः, पठति, पठतः, पठन्ति। त्वं, युवां, यूयम्। मध्यम पुरुषः, पठसि, पठथः, पठत्। अहम्, आवां, वयम्। उत्तम पुरुषः, पठामि, पठावः, पठामः। धातुओं के भेद। धातुएँ दो प्रकार की होती हैं। पहली अपरिवर्तनीय धातुएँ, दूसरी परिवर्तनीय धातुएँ। अपरिवर्तनीय धातुएँ ये ऐसी धातुएँ होती हैं जिनमें परिवर्तन नहीं होता है। इनका प्रयोग इनके मूल रूप में ही किया जाता है। उदाहरण, पठ, पढ़ना। सः पठति, तौ पठतः, ते पठन्ति। क्रीड, खेलना। सः बालः क्रीडति, तौ बालौ क्रीडतः, ते बालाः क्रीडन्ति। हस, हंसना। सा बालिका हसति, ते बालिके हसतः, ताः बालिका हसन्ति। धाव, दौड़ना। अश्वः धावति, अश्वौ धावतः, अश्वाः धावन्ति। पत, गिरना। पत्रं पतति, पत्रे पततः, पत्राणि पतन्ति। चल, चलना। चक्रं चलति, चक्रे चलतः, चक्राणि चलन्ति। कुछ अन्य अपरिवर्तनीय धातुएँ। खाद, खाना, लिख, लिखना, नम, नमस्कार करना, वद, बोलना, भ्रम, घूमना, पच, पकाना। परिवर्तनीय धातुएँ। ये ऐसी धातुएँ होती हैं जिनमें परिवर्तन होता है। इनका प्रयोग इनके मूल रूप में नहीं होता है। उदाहरण, गम, गच्छ, जाना। स्था, तिष्ठ, ठहरना। दा, यच्छ, देना। भू, गच्छ, होना। पा, पिब, पीना। स्मृ, स्मर, याद करना। नी, नय, ले जाना। दृश्य, पश्य, देखना। घ्रा, जिघ्र, सूंघना। गै, गाय, गाना।
धातु, जिस शब्द से किसी कार्य के करने या होने का पता चले, उसे क्रिया कहते हैं, जैसे खाद, खाना, लिख, लिखना आदि। Sanskrit में क्रिया के मूल रूप को धातु कहते हैं। धातु का चिन्ह है। इसका प्रयोग धातुओं के साथ किया जाता है, जैसे खाद, लिख आदि। इन्हीं धातुओं में भिन्न भिन्न प्रत्यय जोड़कर विभिन्न प्रकार के क्रिया रूपों का निर्माण किया जाता है, जो वचन और पुरुष के व्याकरणिक कोटियों के अनुसार भिन्न भिन्न होते हैं। क्रिया पर पुरुष का प्रभाव। पुरुष का संबंध केवल क्रिया यानी धातु के रूपों के साथ होता है। क्रिया के रूप कर्ता के अनुसार होते हैं, अतः पुरुष केवल कर्ता शब्दों का ही देखा जाता है। युष्मत, त्वम, युवाम, यूयम और अस्मत्, अहम, आवाम, वयम के अतिरिक्त सभी कर्ता प्रथम पुरुष के माने जाते हैं। मध्यम पुरुष में केवल युष्मत तथा उत्तम पुरुष में केवल अस्मत् शब्द होते हैं। भवान आपका प्रयोग भी प्रथम पुरुष में ही होता है। इस प्रकार Sanskrit भाषा में तीन पुरुष होते हैं, अर्थात कर्ता तीन तरह के होते हैं। उसी के अनुसार क्रिया भी तीन तरह की होती है। प्रथम पुरुष कर्ता के साथ प्रथम पुरुष की क्रिया का प्रयोग होता है। मध्यम पुरुष के कर्ता के साथ मध्यम पुरुष की क्रिया का प्रयोग होता है। उत्तम पुरुष कर्ता के साथ उत्तम पुरुष की क्रिया का प्रयोग होता है। वचन का क्रिया पर प्रभाव। क्रिया पदों में भी तीन वचन होते हैं। एक वचन कर्ता के साथ एक वचन की क्रिया, द्विवचन कर्ता के साथ द्विवचन की क्रिया तथा बहुवचन कर्ता के साथ बहुवचन की क्रिया का प्रयोग होता है। ध्यातव्यम, अस होना, एक वचनम, द्विवचनम, बहुवचनम। प्रथम पुरुष अस्ति, स्तः, सन्ति। मध्यम पुरुष असि, स्थः, स्थ। उत्तम पुरुष अस्मि, स्वः, स्मः। क्री करना, एक वचनम, द्विवचनम, बहुवचनम। प्रथम पुरुष करोति, कुरुतः, कुर्वन्ति। मध्यम पुरुष करोषि, कुरुथः, कुरुत। उत्तम पुरुष करोमि, कुर्वः, कुर्मः।